नमस्कार, मैं Bobby Jha, M N S news live में आप सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं बाॅलीवूड की खास खबर। भारत का ट्रेलर रिलीज होने के बाद भी प्रियंका ने नहीं किया कॉल, सलमान खान। अभिनेता सलमान खान से जब पूछा गया कि भारत छोड़ने के बाद क्या प्रियंका चोपड़ा से उनकी बात हुई, तो उन्होंने कहा, फिल्म का ट्रेलर रिलीज होने के बाद भी प्रियंका ने मुझे फोन नहीं किया। उन्होंने कहा, अगर उन्हें वास्तव में कोई समस्या है तो ठीक है, मेरा मानना है कि जो होता है वह अच्छे के लिए होता है। वरुण आलिया से करण ने तोड़ा मुंह, अब टाइगर तारा के साथ बनाएंगे दुल्हनिया की अगली फिल्म। फिल्म मेकर करण जौहर ने अपने बैनर की हिट दुल्हनिया सीरीज की अब तक की दोनों फिल्मों बद्री की दुल्हनिया और हिमटी शर्मा की दुल्हनिया में आलिया भट्ट और वरुण धवन की जोड़ी को कास्ट किया था। ये दोनों फिल्में बॉक्स ऑफिस पर अच्छी लग रही थी, लेकिन इन सीरीज की तीसरी फिल्म में वरुण आलिया की जोड़ी नजर नहीं आएगी। खबर है कि करण जौहर हालिया release Student of the Year two में नजर आ चुके टाइगर श्रॉफ और तारा सुतारिया को दुल्हनिया सीरीज की अगली फिल्म में पेश कर सकते हैं। खबरों के मुताबिक करण को Student of the Year two में तारा का काम काफी पसंद आया है। टाइगर के साथ उनकी केमिस्ट्री ने भी करण को प्रभावित किया। इसी वजह से उन्होंने तारा को एक बार फिर टाइगर के अपोजिट अपने बैनर की नई फिल्म में लेने का फैसला किया है। जानकारी के अनुसार टाइगर और तारा की यह नई फिल्म आलिया वरुण की दुल्हनिया सीरीज की अगली कड़ी हो सकती है। अगर ऐसा होता है तो यह दूसरा मौका होगा जब तारा सुतारिया और टाइगर श्रॉफ दोनों मिलकर स्टूडेंट रिलीज के बाद आलिया वरुण द्वारा स्थापित किसी सफल फ्रेंचाइज को आगे बढ़ाएंगी। तो MNS news live की खबर देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से M N S Hindi app download करें और हमारे channel को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।